आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे इन्फोसिस स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक में हमने आपको TELEGRAM पे कहा कि 1300 के पीई को रडार पे लेंगे और वो लगभग जो है 24 से 40 आते हुए दिखा और I hope कि आपने कुछ प्रॉफिट भी बनाया। इसके साथ ही जो इसका मेजर रेजिस्टेंस अर्लियर था वो 1284 का था, इसको ब्रेकआउट करा, स्टॉक ने 1320 के लेवल्स को टच करे जो कि 50 ईएमए था। इसके बाद अगेन गिरावट दिखी, ये एक सपोर्ट बना, इसको ब्रेकडाउन करा और ओवरऑल जो मेरा व्यू है वो निगेटिव है। मोतीलाल ओसवाल ने इसमें बड़े टारगेट दिए हैं, रिकमेंडेशन दिए हैं, उसको भी डिस्कस करेंगे, साथ में ही न्यूज़ को देखेंगे। और I hope कि वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव है। साथ में ही अगर इन्फॉर्मेटिव है तो सब्सक्राइब करके दोस्तों में शेयर करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें और मार्केट साइंटिस्ट प्रीमियम के नाम से जो TELEGRAM है उसको लिंक के थ्रू ज्वाइन करें और ज्वाइन नहीं हो रहा है तो मार्केट साइंटिस्ट प्रीमियम TELEGRAM में जाके सर्च करें और जो डिस्क्रिप्शन है उसके लिंक से चाहे तो अकाउंट ओपन करें अगर एक्टिव ट्रेडिंग कम्युनिटी और लर्निंग ग्रुप में जुड़ना है। सबसे पहले यहाँ देखेंगे तो जो IT bellwether Infosys rich है वो देखेंगे तो बियरिश बेट हमने जो, चूंकि अमेरिका में काफ़ी क्राइसिस दिख रहा है अभी भी, जॉब डाटा भी वीक रहा है, हालांकि अमेरिकन IT ने भी 40% के बेहतर रिटर्न शॉर्ट टर्म में दिए हैं। यहाँ देखेंगे जहाँ ग्लोबल रेटिंग एजेंसियां इस समय IT stock को डाउनग्रेड कर रही है, वहीं मोतीलाल ओसवाल 1520 के टारगेट को लेकर के आया। यहाँ मैं आपको आगे दिखाऊं तो देखेंगे investor Infosys share can deliver up to 18% return despite near term weakness, should you buy. ये कौन कह रहा है? ये टारगेट दे रहा है मोतीलाल ओसवाल 1520 का। इस समय 1280 से भी लेते हैं तो यानी देखेंगे तो 240 रुपीज़ का गेन विद इन अ ईयर। आप इस चीज़ को अग्रीड करते हैं या नहीं करते हैं, आपके व्यूज़ को भी आप जरूर शेयर करें। इसके साथ ही आगे देखेंगे तो डिलीवरी तो कंटिन्यूअस बेटर दिख रही है। इसके साथ ही देखेंगे तो टेक्निकली स्टॉक जो है कंटिन्यूअस अंडर परफॉर्म रहा है और जैसा कि हमने कहा ये अगेन एक रेजिस्टेंस बनने वाला है 1284 के आसपास का और ये एक कंसोलिडेट जोन था। हमने कहा भी कि अगर 1284 के नीचे आता है तो अगेन वीकनेस होगा और इस समय 1220 के लेवल को ध्यान दें। यहाँ मोमेंटम ट्रेडर को कैसा, मतलब कि 8-10 के प्रीमियम आपको 60-70 होते दिखेंगे अगर इस लेवल को ब्रेक डाउन करता है। ऊपर के तरफ 1290 के आसपास के जोन को रडार पे लेंगे, यहाँ से एक बड़ा ब्रेकआउट दिखेगा और 1240 से लेकर के 1280 के बीच में इग्नोर करें, ये अगेन एक कंसोलिडेट जोन होने वाला।